बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड अस्सलाम वालेकुम। हम पढ़ रहे हैं Laravel 9 for Beginners और आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे anonymous components के बारे में। लास्ट लेक्चर के अंदर हमने कंपोनेंट्स के बारे में पढ़ा था और हमने कंपोनेंट्स बनाए थे। एक हमने कंपोनेंट पोस्ट कार्ड के नाम से बनाया था एंड उसी का क्लास था हमारे पास with the name post card dot P H P, जिसके ऊपर हमने इंडेक्स, जो पोस्ट के अंदर हमारे पास इंडेक्स है उसके अंदर हमने कुछ इस तरह से वो पोस्ट कार्ड जो है वो यूज़ किए थे। anonymous components बेसिकली क्या होते हैं, मैं फिलहाल जैसे या ये जितनी फाइल्स मेरे पास ओपन है मैं ये बंद कर देता हूँ। ओके, anonymous components बेसिकली वो कंपोनेंट्स होते हैं जिनका क्लास नहीं होता। जैसे ये पोस्ट कार्ड हमने आर्टिसन की मदद से बनाया था जिसका क्लास भी जनरेट हो गया था पोस्ट कार्ड के नाम से, और एक व्यू नाम का फोल्डर अलग से ऐप फोल्डर के अंदर जनरेट हो गया था और व्यूज के अंदर भी हमारे पास कंपोनेंट्स नाम से अलग से एक फोल्डर बन चुका था। ठीक है, anonymous components वो होते हैं जिनका क्लास नहीं होता, मींस कि वो कंपोनेंट हम डायरेक्टली यहाँ पे खुद से क्रिएट करें। जैसे कि अभी मैं यहाँ पे कर रहा हूँ एक न्यू फाइल करके कंपोनेंट्स नाम के फोल्डर के अंदर, व्यूज के अंदर कंपोनेंट्स नाम के फोल्डर के अंदर मैं एक न्यू फाइल करके यहाँ पे खुद से फाइल जनरेट कर रहा हूँ, like card dot blade dot P H P. Okay, like जैसे पोस्ट कार्ड था वैसे ही एक मैं card dot blade dot P H P नाम से एक फाइल जनरेट कर रहा हूँ। ठीक है, और इसके अंदर मैं करूँगा क्या, मेरे पास जो post card dot blade dot P H P है, मैं इसकी ये टॉप वाली जो डिव है ये मैं कॉपी कर लेता हूँ अपने पास। ओके, ये मैंने डिव कॉपी कर ली और डिव में ये क्लोज कर देता हूँ। ठीक है, इसमें होता क्या है कि एक बार उसके लिए हम Laravel के डॉक्यूमेंटेशन की तरफ आ जाते हैं। कंपोनेंट्स के अंदर, ब्लेड कंपोनेंट्स के अंदर rendering component, passing data to components, caching, short attribute syntax, component methods, component attributes, merge classes, this slot। ठीक है, कि यहाँ पे तो एक बटन बनाया गया है, हमारे पास एक डिव है, ठीक है, उसके अंदर बीच में बस एक स्लॉट नाम का एक टैग बना दिया जाता है जो कि अपना सारा काम कर रहा होता है। जैसे कि यहाँ पर या जो इंडेक्स के अंदर हमने एक एक्स करके जो टैग बनाया था उसी टाइप का यहाँ पे जस्ट एक वेरिएबल बनता है अनोनिमस के अंदर, जिसके अंदर हम स्लॉट नाम का एक वेरिएबल बना देते हैं सिर्फ, ठीक है। ये काम किस तरह से करेगा कि हम क्या करेंगे, जो हमारे पास इंडेक्स ब्लेड है पोस्ट का, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसके अंदर हम क्या करेंगे कि ये जो सारी चीज़ हमारी प्रिंट हो रही है ना, जो फोर ईच, यहाँ पे हम इस तरह से इसको एक्स डैश कार्ड, ठीक है, क्योंकि हमारे पास सिर्फ कार्ड नाम से है तो हम मैं हम यहाँ पे जस्ट कार्ड नाम से बनाएंगे और इसको हम इस तरह से एक्स कार्ड करके क्लोज करेंगे एंड बीच में हम अपना सारा कोड जो है इसमें एंटर कर देंगे कुछ इस तरह से, ठीक है। और आफ्टर दिस हम क्या करेंगे कि मैं एक बार चेक कर लेता हूँ अपने पास। मैं जैसे ही यहाँ पे आके रिफ्रेश करूँगा तो रिफ्रेश करते ही देखिए मुझे कंप्लीट बैकग्राउंड मिल गया, क्योंकि मैंने क्या किया कि मेरी ये जो चीज़ें प्रिंट हो रही थी, पहले हमने जो एक्स पोस्ट कार्ड से जो ये चीज़ पूरी डिज़ाइन की थी हमने, ठीक है, ये ही सेम टाइप, क्योंकि सी एस एस सेम अप्लाइड है और यही डिव मैंने अलग से इनको कार्ड के तौर पे एक अलग से लाइक अ पेरेंट डिव करके मैंने इनको अप्लाई कर दिया, तो वही सेम बैकग्राउंड हमारा इसी के ऊपर भी अप्लाई हो चुका है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, मैं थोड़ा सा चेंजिंग कर लेता हूँ इस डिव के अंदर क्योंकि वो पूरा सेम हो चुका है, ठीक है। तो मैं इसके इसमें से जो हमारा पोस्ट कार्ड है, यानी कि जो हमारे पोस्ट के लिए जो आ, हमने बनाया था, मैं उसको सेट कर लेता हूँ। मैं मार्जिन इसको टू कर देता हूँ एंड बीजी इसको कर देता हूँ slate on sorry slate hundred and padding जो है टू कर देता हूँ। रिफ्रेश करने पे देखें कुछ इस तरह से सेट हो गया। मैंने अंदर जो पोस्ट का जो सी एस एस था वो मैंने क्योंकि चेंज कर दिया, तो अब मेरे पास कुछ इस तरह से पोस्ट डिज़ाइन हो गई हैं। देखें पहले से काफ़ी अच्छा लग रहा है। मैं एक काम कर लेता हूँ, आई थिंक कि मेरे पास नाइट वर्जन ऑन है, तो आई होप सो कि अब क्लियर होगा, अब अब कलरिंग बेहतर नज़र आ रही होगी, ठीक है।
सो देखें काफ़ी उसमें फ़र्क आ गया और अब पहले से ज़्यादा अच्छा भी लग रहा है, पहले से काफ़ी खूबसूरत भी लग रहा है। और इसके अलावा मैं क्या करूँगा, जो मेरे इंडेक्स के अंदर जो एक्स कार्ड है मैं उसको भी एक क्लास प्रोवाइड कर देता हूँ कुछ इस तरह कि जो बीजी है उसको मैं इंडिगो 200 कर देता हूँ। अगर आप यूज़र्स में से किसी ने जो पहले यानी कि यूज़ नहीं की टेलविंड सीएसएस, तो वो टेलविंड सीएसएस की डॉक्यूमेंटेशन पढ़ सकते हैं, बहुत ईजी है, सेम बूटस्ट्रैप की तरह ही काम होता है, मगर ये मेरी नज़र में ज़्यादा फास्ट काम और अच्छे से इसमें काम हो जाता है। ठीक है, अगर मैं सपोज इसको मैं ग्रे कर दूँ तो इतना ख़ास फ़र्क नहीं पड़ रहा, मैं इसको इंडिगो ठीक है, कुछ इस तरह मैंने इसको एक बैकग्राउंड कलर दे दिया है। ठीक है, एंड आफ्टर दिस अब मैं क्या कर लेता हूँ, मैं इसको थोड़ा सा सेट कर लेता हूँ अपने हिसाब से कि मेरा जो कार्ड ब्लेड है। अब देखें यहाँ पे डॉक्यूमेंटेशन के अंदर आप देख सकते हैं कि एट्रीब्यूट्स कुछ इस तरह से यूज हो रहे हैं, यानी कि प्योर Laravel का तरीका ये है। ब्लेड का यही मकसद है कि Laravel ने क्या किया है, पूरी एचटीएमएल को भी चेंज कर दिया है। आप एचटीएमएल के साथ भी Laravel कुछ इस तरह से डायरेक्टली यूज कर सकते हैं, ये ब्लेड का कमाल है। ठीक है, तो जैसे कि पहले हम क्लास इस तरह से यूज कर रहे थे ना, ठीक है, अब वही चीज हम क्या करेंगे, ज़्यादा इजी हो जाएगी कि मैं सपोज ये जितनी भी क्लासेस मैंने अप्लाई की हैं इस हमारे डिव के ऊपर, ये मैं यहाँ से कट कर देता हूँ। ओके, कट करने के बाद मैं डायरेक्टली यहीं पे इस तरह से Laravel स्टार्ट कर देता हूँ, डबल कर्ली ब्रेसेस से Laravel स्टार्ट हो जाता है। एंड एट्रीब्यूट नाम का ही हमेशा वेरिएबल बनाया जाता है, एट्रीब्यूट्स, एट्रीब्यूट्स मर्ज एंड एरे के अंदर हम इस तरह से इसको बताते हैं कि भाई क्लासेस एंड क्लासेस कौन सी अप्लाई कर रहे हैं हम आपके ऊपर, ये चीज़ें। ठीक है, मैं रिफ्रेश कर लेता हूं तो देखें हमारे पास सेम परफेक्ट काम हो रहा है, कोई चेंजेस नहीं हुई, यानी कि हमारी क्लासेस परफेक्टली अप्लाई हो चुकी हैं हमारे सीएसएस के ऊपर ना, यानी, अ, हमारे कंटेंट के ऊपर, सॉरी। ठीक है, अब हम क्या करेंगे कि मैं क्या कर लेता हूँ कि, उम, सपोज कि एक और anonymous component बना लेता हूँ फॉर लाइक टाइटल्स। ठीक है, कि मैं यहाँ पे कंपोनेंट्स के अंदर एक अगेन न्यू फाइल बना लेता हूँ with the name of post ये अगेन अनोनिमस है क्योंकि इसकी आ, कोई क्लास नहीं है, dot blade dot P H P. Okay, post title dot blade dot P H P के नाम से मैंने अलग से एक, एक दूसरी फाइल बना दी। एंड उसके अंदर मैं करूँगा क्या, हम अगेन डॉक्यूमेंटेशन के अंदर आ जाते हैं, मैं नीचे आ जाता हूँ थोड़ा सा। हम्म, देखें कुछ इस तरह कि एट्रीब्यूट्स यानी कि प्रॉस नाम से, यानी कि लाइक प्रॉपर्टीज जो मैं पास करवा रहा हूँ तो वो कुछ इस तरह से यूज होती हैं। मैं पहले यहाँ पे क्या कर लेता हूँ, एक एच टू बना लेता हूँ। एच टू वही यानी कि जो मैं हमारे इंडेक्स के अंदर यानी कि टाइटल हमारा जो, सॉरी यहाँ पे, ठीक है, ये टाइटल इस तरह से है ना, ये टाइटल क्योंकि एच टू में मैंने यूज़ किया था तो मैं पोस्ट टाइटल के अंदर ये एच टू में यूज़ कर लेता हूँ और एच टू को मैं क्लास प्रोवाइड कर देता हूँ directly, text extra large and जो फॉन्ट है वो मैं सेमी बोल्ड कर देता हूँ, ठीक है। एंड एच टू के अंदर मैं यहाँ पे बीच में टाइटल डाल दिया मैंने। अब टाइटल यहाँ पे कैसे आया, टाइटल यहाँ पे तो कहीं से भी डेटाबेस के कुछ आ नहीं रहा, ठीक है, इसको क्या पता कि टाइटल कौन है। जैसे कि यहाँ पे तो चलें हमने पोस्ट के जरिए टाइटल यूज करवाया था जो कि हमारा यहाँ से आ रहा था बेसिकली index dot blade dot P H P में से पोस्ट, और जो कि हमने कंट्रोलर पोस्ट कंट्रोलर में से सेंड किया था यहाँ से अपने, मगर इसकी तरफ ये टाइटल कैसे आए, तो वो with the help of this props यानी कि एड की साइन से, ठीक है, कुछ इस तरह यूज होता है, ठीक है। ये ऑटोमेटिकली क्यों आ रहा है, मैंने लास्ट लेक्चर के अंदर शायद कहा था कि आप एक्सटेंशन इंस्टॉल कर लें अपने पास विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर Laravel ब्लेड की, तो वो मैं कर चुका हूँ, तो यहाँ पे इसी वजह से ऑटोमेटिकली ये सजेशन दे रहा है मुझे ब्लेड के, ठीक है, नाम ऑटो आ रहे हैं। तो मैं टाइटल यहाँ पे इस तरह से मैंने कर दी, ठीक है। एंड आफ्टर दिस मैं मैं क्या करूँगा कि जो मेरा पोस्ट कार्ड ब्लेड है उसके अंदर मैं जो एच टू था मेरा, ये एच टू है, इसको मैं यूज कर दूंगा एक्स से, एक्स पोस्ट टाइटल कुछ इस तरह, एंड इसको मैं कुछ इस तरह से क्लोज भी करूंगा, एंड कॉलन टाइटल, क्योंकि यहाँ पे मैंने टाइटल यूज किया है, ठीक है, टाइटल डबल कोटेशन के अंदर मैं यहाँ पे पास करा दूंगा वही post title, okay. And save करने के बाद मैं यहाँ पे जैसे आकर रिफ्रेश करूंगा तो देखें परफेक्टली मेरे पास पोस्ट टाइटल कुछ इस तरह से यूज हो जाए हो रहे हैं। आई होप कि यहाँ पे आपको चीज़ें क्लियर हो चुकी होंगी कि अनोनिमस कंपोनेंट्स जो हैं वो किस तरह से Laravel के अंदर यूज होते हैं। और इसके अंदर हमने एक और एक्स्ट्रा चीज़ भी पढ़ी जो कि हमारे पास क्या थी, वो बेसिकली स्लॉट था, ठीक है, कि with the help of slot ये चीज़ें इजीली काम करती हैं। स्लॉट जो है वो हमारा पोस्ट कार्ड में से इजीली यूज़ हो रहा है परफेक्टली।
और इंडेक्स के अंदर मैंने इस तरह से एक्स कार्ड जो है वो यूज़ कर दिया और ये जो सारा PHP का कोड था ये मेरा मर्ज हो गया यहाँ स्लॉट के अंदर, ठीक है। तो इस तरह से हमारे कंपोनेंट्स जो हैं वो यूज़ हो रहे हैं Laravel के अंदर। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।